नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोग एएनएम क्लास को आगे कंटिन्यू करेंगे, जिसमें कि हम लोग देख रहे हैं कम्युनिटी हेल्थ नर्सिंग, जो कि एएनएम का जो फर्स्ट ईयर का जो सेक्शन होता है उसका हम लोग देख रहे हैं। और साथ ही आप लोगों को बायोलॉजी से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन भी हम लोग करवाएंगे, जैसे कि BTSC ANM में कुछ क्वेश्चन आए थे, बहुत सारा अभ्यर्थियों का डाउट्स भी है और बहुत सारे अभ्यर्थी का कहना भी है कि सर बायोलॉजी से रिलेटेड भी कुछ क्वेश्चन करवा दीजिएगा, तो वो भी हम आपको ज़रूर कराएंगे। तो आप लोग क्लास ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए। डेली आप लोगों को सात बजे से आठ बजे क्लास चलती है इवनिंग में, जिसमें कि आप लोग इस नंबर पर कांटेक्ट करके क्लास ले सकते हैं, seven zero five zero eight seven two nine nine six, सत्तर पचास सतासी उनतीस छियानवे। इस नंबर पर आप व्हाट्सअप करके कॉल करके क्लासेज ले सकते हैं और क्लास में ऐड हो सकते हैं, जिससे कि आपको डेली क्लासेज मिलेंगे और जब एग्ज़ाम नज़दीक आने पर आपको टेस्ट सीरीज़ की भी सुविधा दी जाएंगे। और आप एएनएम की नौकरी चाहते हैं तो ज़रूर क्लास लें, क्योंकि बहुत सारी वैकेंसी आने वाले हैं, जिस तरीके से जो स्वास्थ्य मंत्री का ऐलान किया गया है। तो चलिए हम लोग क्लास को कंटिन्यू करते हैं और देखते हैं कि क्या कुछ कर रहा है। हम लोगों का क्वेश्चन नंबर एक थर्टी से होगा, क्योंकि एक थर्टी तक हम लोग कर चुके थे। क्वेश्चन कह रहा है कि नर्सिंग योजना, जो नर्सिंग प्लानिंग है, निम्न में से किसके आवश्यकता है? नीड्स के मॉडल पर, मतलब किसकी आवश्यकता पूरा करने पर ये किस मॉडल पर आधारित है? मौसले के मॉडल पर या ऑक्सफोर्ड के मॉडल पर या मेकाइवर एवं पेज के मॉडल पर या इनमें से कोई नहीं। तो नर्सिंग योजना जो आधारित है वो ऑक्सफोर्ड मॉडल पर आधारित है। किस पर आधारित है? तो ऑक्सफोर्ड मॉडल पर ये आधारित है। तो इसका करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि स्वास्थ्य आकलन से के तात्पर्य है, मतलब स्वास्थ्य आकलन का क्या तात्पर्य है? मूल्यांकन करना, देखभाल करना या आंकड़ों का एकत्रित करना। तो इसे आप खुद समझ सकते हैं कि स्वास्थ्य का आप आकलन कैसे लगाइएगा, मूल्यांकन करके तो लगाइएगा नहीं। उसको क्या करेंगे, मतलब कि आ, सभी जो आंकड़ा है, कितने यहाँ पर स्वास्थ्य संबंधित दिक्कतें आए हैं, वो आप सारे जानिएगा, वहाँ पर आंकड़ा एकत्रित करिएगा, तभी आपको पता चलेगा। तो क्या करके आप पता लगा सकते हैं, मतलब कि स्वास्थ्य आकलन का मतलब स्वास्थ्य संबंधित चीज़ों का तात्पर्य क्या है कि मतलब उसके आंकड़े को एकत्रित करना। क्या करना, मतलब कि स्वास्थ्य के संबंधित कितनी स्वास्थ्य यहाँ पर अच्छी है, कैसी है, कौन सी मतलब कि यहाँ पर दिक्कतें हैं स्वास्थ्य रिगार्डिंग, उसका कैसे पता आकलन लगेगा वहाँ के आंकड़े को एकत्रित करके। तो इसका करेक्ट आंसर आपका यही हो जाएगा। इसमें बहुत सारे ऐसे भी क्वेश्चन होंगे जो आपके थोड़ा सा माइंड बेस्ड होंगे, थोड़ा सा सोचिएगा, आपको उसका आंसर मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं क्या कह रहा है।
नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में से स्वास्थ्य आकलन की विधि नहीं है, इनमें से कौन स्वास्थ्य आकलन का विधि नहीं है? जैसे कि दिया है परिश्रवण, स्पर्श परीक्षण, आघात करना, या इनमें से कोई नहीं। तो इसमें से कौन स्वास्थ्य परीक्षण का नहीं है? तो ये आपका परिश्रवण स्वास्थ्य आकलन का विधि नहीं है। क्या है ये? परिश्रवण इसका विधि नहीं है, बाकी सब इनका दोनों इसका विधि है स्वास्थ्य आकलन का पता लगाने का, ठीक है। और BTSC ANM यदि दस हज़ार सात सौ नौ वाले जो वैकेंसी है उसके रिगार्डिंग कुछ भी अपडेट आते हैं तो वो हम सारी जानकारियाँ आपके साथ साझा करते हैं, उसमें समय भी लग सकता है। तो ऐसा ना हो कि उसके लिए आपका जो नया बहाली है या जो आपका बहाली आने वाली है, जो कि चौबीस में बहुत सारा बहाली आएंगे, तो वो भी आपको मिस हो जाए। इसलिए आप लोग अपनी तैयारी पर अच्छी पकड़ रखें, क्योंकि अब जो कोई भी मतलब कि वैकेंसी आप लोगों का आएगा तो उसमें एग्ज़ाम रहेगा ही रहेगा, उसमें कोई गुंजाइश नहीं रहेंगे। तो इसलिए अपनी प्रिपरेशन को अच्छा करिए, क्योंकि जब तक आपकी तैयारी नहीं होंगे आपको एग्ज़ाम नहीं निकलेगा। आपने बीटीएससी में देख लिए होंगे, बीटीएससी दस हज़ार सात सौ नौ एन एम में जिसका तैयारी था उसी का रिजल्ट हुआ, और मेरे यहाँ से बहुत सारे अभ्यर्थी का रिजल्ट हुआ है। अगला है कि तापमापी में भरा होता है, तापमापी में क्या भरा होता है? कहने का मतलब ये है कि कह रहा है कि तापमापी में भरा होता है, तो तापमापी में क्या भरा होता है? तो द्रव्य भरा रहता है। क्या भरा रहता है? तापमापी में एक द्रव्य भरा रहता है। मतलब जैसे क्या थर्मामीटर है, तो उसमें मतलब क्या है, ताप टेम्परेचर मापता है ना, तापमापी है ना वो, तो उसमें क्या रहता है, पारा क्या है, मतलब उसमें आ, कि द्रव के मतलब के फॉर्म में वो क्या रहता है, उसमें भरा रहता है। इसका करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। अगला है कि स्वास्थ्य वयस्क व्यक्ति आ, का सामान्य टेम्परेचर कितना होना, जो स्वस्थ है वयस्क व्यक्ति है उसका टेम्परेचर कितना आना चाहिए, मतलब स्वस्थ वयस्क का टेम्परेचर है तो बच्चा में अलग होता होगा, ये मतलब वयस्क रख लिखने का यहाँ पर आप तात्पर्य समझ सकते हैं। तो जो स्वास्थ्य जो स्वस्थ रहता है वयस्क व्यक्ति उसका टेम्परेचर कितना रहता है, मतलब कि अंठानवे डिग्री कितना रहता है फ़ारेनहाइट रहता है, या सैंतीस डिग्री सेल्सियस रहते हैं। सैंतीस डिग्री सेल्सियस यहाँ पर है नहीं तो ये हो जाएगा इसका, ठीक है। अगला कह रहा है कि शारीरिक आकलन असेसमेंट का उपयोग है, मतलब क्या चीज़ में शारीरिक आकलन का उपयोग किया जाता है, नर्सिंग देखभाल में या रोग के निदान में या उपचार की प्रगति में या उपयुक्त सभी। तो आपको इससे ऑप्शन से नहीं लग रहा है कि इसका आंसर क्या हो जाएगा, उपयुक्त क्या है कि उपचार की मतलब कि शारीरिक आकलन का उपयोग मतलब क्या है, उपचार के प्रगति से पता लगाया जा सकता है, सभी नहीं होगा, उपचार के प्रगति से। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपका क्या कह रहा है, कह रहा है कि स्टे स्टेथोस्कोप की सहायता से ज्ञात किया जाता है क्या? हृदय दर, बाल साउंड या तापमान या ए एंड बी दोनों। तो इससे क्या मतलब कि पता लगाया जाता है, क्या ज्ञात ज्ञात किया जाता है? तो तापमान, क्या चीज़ का? तापमान का ज्ञात किया जाता है। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से फीमेल फो सॉरी निम्न में से फोमिट जनित संक्रमण संचरण किस प्रकार का संचरण है? मतलब कह रहा है कि निम्न में से फोमिट जनित जो संचरण है वो किस प्रकार का संचरण होता है? यह किस प्रकार का संचरण है? तो वाहन जनित संचरण होता है, एक में एक में से दूसरे में मतलब कि जाते, मतलब क्या है, यह वाहन जनित संचरण है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर आपका ये सही हो जाएगा। जो भी क्लासेज लिया है उसको नोट्स मिल चुका है, क्लासेज आपको डेली मिल जाते हैं, इसके लिए आपको कहीं खोजने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। हम आपके व्हाट्सएप पे सारा कुछ इसका लिंक भेज देते हैं, वहाँ से आप कभी भी क्लासेज देख सकते हैं, आपके लिए ऑल टाइम अवेलेबल रहता है। अगला कह रहा है कि संक्रमित हाथों द्वारा होने वाला रोग संचरण किस प्रकार का होता है? प्रत्यक्ष संचरण, अप्रत्यक्ष संचरण, वाहन जनित संचरण या उपयुक्त सभी। तो किस प्रकार का संचरण होता है? तो ये जो संचरण होती है ये आपका मतलब कि प्रत्यक्ष संचरण भी होता है और प्रत्यक्ष भी, और वाहन जनित संचरण भी हो सकते हैं संक्रमण हाथों द्वारा। तो इसका मतलब कि वाहन जनित भी होगा ना, मतलब एक में से दूसरा में आप छुइएगा या दूसरा को संक्रमित हाथों से उसको टच करिएगा तो एक से दूसरे में भी वाहन मतलब कि जा सकता है, और प्रत्यक्ष रूप से भी जा सकता है और प्रत्यक्ष रूप से भी जा सकते हैं। तो इसका क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अगला है कि रोग चक्र के कारण चरण नहीं है, लोग रोग चक्र के चरण इनमें से कौन नहीं है? फास्टी फास्टिजियस या उद्भवन काल या कन कन्वेलेसेंस या ऑटोक्लेविंग। तो कौन सा रोग, कौन सा चक्र चरण नहीं है, रोग चक्र का चरण नहीं है? तो इसका हम यदि देखें तो ये आप लोग का इसका आंसर पता भी होगा कि कौन सा रोग चरण नहीं है, रोग चक्र के चरण नहीं है, तो उद्भवन काल इसका चरण नहीं है, मतलब रोग चक्र का चरण नहीं है। अगला है कि प्राथमिक सॉरी प्राथमिक स्तर और रोकथाम में निम्न में से किस कार्य का संपादन नहीं किया जाता? कार्य कि प्राथमिक स्तर की रोकथाम में निम्न में से कौन सा कार्य नहीं किया जाता है? संतुलित आहार, टीकाकरण, पुनर्वास या पर्यावरणीय स्वच्छता। तो क्या नहीं किया जाता है ये आपसे पूछा जा रहा है। तो मतलब कि आप सब देखिए सारा एक क्या है, मतलब रिलेटेड है। संतुलित आहार मतलब कि प्राथमिक स्तर पर रोकथाम के लिए दिया जाता है, टीकाकरण भी दिया जाता है, पुनर्वास भी दिया जाता है, लेकिन पर्यावरण स्वच्छता वहाँ पर बहुत ज़्यादा मायने नहीं रखते हैं। तो ये इसका क्या हो जाएगा, मतलब कि सही आंसर हो जाएगा। इसमें कह रहा है कि कौन संपादन नहीं होता है, तो क्या पर्यावरण में जो स्वच्छता है वो संपादन नहीं होता है। अगला कह रहा है कि तृतीय स्तर के रोकथाम में किस प्रकार का पुनर्वास किया जाता है? तो तृतीय स्तर के रोकथाम में जो पुनर्वास किया जाता है वो कैसा किया जाता है? तो चिकित्सीय पुनर्वास किया जाता है। कौन सा? तो चिकित्सीय पुनर्वास। तो इसका करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला है कि थर्मामीटर को विसंक्रमित किया जाता है, मतलब कि यदि थर्मामीटर ज़्यादा यूज करते हैं, मतलब उसको यदि उससे भी संक्रमण फैल सकते हैं तो उसको कैसे मतलब आप स्वच्छ कर सकते हैं, विसंक्रमित किया कर सकते हैं। डिटॉल से भी कर सकते हैं, सेवलॉन से भी कर सकते हैं, आजकल बहुत से ज़्यादा सेवलॉन का भी यूज होते हैं, लाइसोल से भी कर सकते हैं, तो इसका सभी हो जाएगा, मतलब तीनों से यूज कर सकते हैं। तो ऑप्शन चौथा ऑप्शन इनमें से सभी दिया है तो यही हो जाएगा। हालांकि ऑटोक्लेव के तापमान रखा जाता है, तो ऑटोक्लेव का जो तापमान रखा जाता है वो कितना रखा जाता है? तो वो आपका 121 डिग्री सेंटीग्रेड रखा जाता है। कितना? 121 डिग्री सेंटीग्रेड रखा जाता है। आज हम लोग बहुत लंबा क्लासेस नहीं देखेंगे क्योंकि आप लोग होली का जस्ट कह सकते हैं कि मना के आए हैं, तो उतना क्लास करने के आप लोगों की मतलब कि मन भी नहीं होगा, तो कल से हम लोगों का लंबा क्लासेस कंटिन्यू होंगे। हालांकि ऑटोक्लेव विधि है जिसमें रखा जाता है क्या, मतलब ऑटोक्लेव विधि को किस पर कैसे रखा जाता है, किस विधि पर कैसे मतलब उसको रखे जाते हैं, किस टेम्परेचर पर, तो उसको मतलब कि उच्च ताप और उच्च दाब पर रखा जाता है। किस पर? तो उच्च तापमान और उच्च दाब पर इसको रखा जाता है। इसका correct answer option number B हो जाएगा। हालांकि मनुष्य के अस्थि मज्जा जो बोन मैरो होता है इससे प्राप्त प्रतिरोधकता कहलाती है। क्या बोन मैरो से जो प्राप्त प्रतिरोधकता है वो क्या कहलाती है? तो वो आपका इसका हम यदि बात करें तो वो क्या कहलाती है आपका कोशिकीय प्रतिरोधकता भी कहलाता है, ह्यूमोरल प्रतिरोधकता भी कहलाता है। जब दोनों कहलाते हैं तो दोनों का ऑप्शन यहाँ पर दिया है तो ये हो जाएगा। अगला कह रहा है कि निम्न में से जीवित टीके लाइव वैक्सीन नहीं है, जीवित टीका इनमें से कौन नहीं है, ये आपको पूछे जा रहे हैं इस क्वेश्चन में। तो जीवित टीका कौन नहीं, तो बीसीजी एक जीवित टीका नहीं है और बाकी सब इसमें एक जीवित टीका है, तो इसका लाइव वैक्सीन ये नहीं होता है बीसीजी। ठीक है, बीसीजी के बारे में और सारी डिटेल्स में हम लोग जानने वाले हैं। इससे इसके रिगार्डिंग आपको बहुत सारे क्वेश्चन अराइज होते हैं, बहुत सारे क्वेश्चन इसमें हमने आपको दे भी रखे हैं, बहुत सारा क्वेश्चन आपको इसके रिगार्डिंग बीसीजी के रिगार्डिंग मिलने वाले हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन कह रहा है कि गर्भवती के दौरान माता से शिशु में मिलने वाली प्रतिरोधकता होती है, होती है क्या? कृत्रिम निष्क्रिय, कृत्रिम निष्क्रिय, प्राकृतिक निष्क्रिय। कृत्रिम मतलब होता है जो बनाया जाता है आ, अपने से खुद से, जो आप जैसे कि मेडिसिन देते हैं या कोई चीज़ देते हैं तो वो क्या हो, मतलब एक तरीके से कृत्रिम हुआ। प्राकृतिक जो नेचुरली उन्हें मिल रहे हैं। तो वही आपसे पूछ रहे हैं कि गर्भवती के दौरान करें गर्भवती के दौरान माता से शिशु को मिलने वाली प्रतिरोधकता होती है किस प्रकार की? कृत्रिम, कृत्रिम निष्क्रिय, कृत्रिम सक्रिय या प्राकृतिक सक्रिय। तो ये कौन सी दिया जाता है? तो कृत्रिम सक्रिय। तो इसका क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर आपका ए सही हो जाएगा। कृत्रिम क्या होता है, प्राकृतिक क्या है, ये हमने आपको बता दिया। जहाँ पर कोई मतलब ऐसा कुछ समझने वाला रहेगा तो वहाँ पर हम आपको डिटेल्स में बताएंगे भी। नेक्स्ट चैप्टर जो हम लोगों का स्टार्ट होगा उसका पूरा पहले हम लोग समरी सारे थ्योरी देखेंगे पूरी डिटेल्स में, उसके बाद हम लोग उसका क्वेश्चन देखेंगे। और साथ ही आपको जहाँ पर बायोलॉजी का क्वेश्चन आने वाले मतलब संभावना है वहाँ का बायोलॉजी का क्वेश्चन भी हम लोग अटेम्प्ट करेंगे। तो आप लोग इसके लिए बिल्कुल निश्चिंत रहें। अगला कह रहा है कि निम्न में से संयुक्त टीके कंबाइंड वैक्सीन का उदाहरण नहीं है। इनमें से कौन कंबाइंड वैक्सीन का उदाहरण नहीं है? तो कंबाइंड वैक्सीन का हम यदि बात करें तो उस, उसका उदाहरण इनमें से कौन नहीं है सो दिया गया है। तो combined vaccine M M R combined vaccine नहीं होता है। इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर आपका डी हो जाएगा। कंबाइन मतलब होता है मिलाकर जो दिया जाता है, ये समझते हैं। कंबाइंड वैक्सीन का उदाहरण आपका एम एम आर नहीं होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं कि आपका अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है। हम लोग देखते देखते डेढ़ सौ क्वेश्चन एक टॉपिक का कर लिए। इसी तरीके से हम लोग का तीन सौ चार सौ क्वेश्चन एक टॉपिक का कवर करेंगे और आपको बहुत ज़्यादा फील भी नहीं आने देंगे। और रिवाइज करिएगा, आपको सारा क्वेश्चन आएगा, कोई दिक्कत नहीं है। वन लाइनर क्वेश्चन है, इसमें आपको बहुत ज़्यादा दिक्कतें आने वाले नहीं हैं। अगला कह रहा है कि निम्न में से कौन सा रोग हड्डी तोड़ बुखार के नाम से भी जाना जाता है, जिसमें कि बहुत ज़्यादा आपको सिर दर्द मतलब कि शरीर में आपको दर्द हो रहा है, ऐसा कौन किस इस बुखार का इस बुखार को आप क्या नाम देते हैं? मतलब कौन सा ऐसा बुखार है जिसमें आपको लगता है कि हड्डी में भी दर्द हो रहा है, देह में पूरी बॉडी में दर्द हो रहा है? मलेरिया, डेंगू या रैबीज या सभी सभी बुखार में ऐसा होता है या किसमें होता है? तो ये मलेरिया में भी ये लक्षण होते हैं, डेंगू में भी होता है, रैबीज में भी होती है। तो इसका क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर आपका डी हो जाएगा। ठीक है, अगला कह रहा है कि यदि एड्स से पीड़ित व्यक्ति है उसका उपचार नर्स द्वारा किया जाता है, उस दौरान नर्स को कौन सी सावध सावधानी मत सावधानी बरतनी चाहिए? मतलब यदि, क्योंकि आपको पता है कि एड्स संक्रमित रोग है, एक में से दूसरा में भी फैलते हैं, तो यही कह रहा है कि एड्स से पीड़ित यदि व्यक्ति आते हैं, यदि आपको नर्स है उस आपको उपचार करना है तो उस दौरान आपको कौन सी सावधानी बरतनी चाहिए? रोग की देखभाल करते समय दस्ताने का उपयोग करना चाहिए या चमड़े सॉरी चश्मे, गॉगल्स का उपयोग करना चाहिए, मास्क का उपयोग करना चाहिए, रोगी को अनदेखा अवॉइड करना चाहिए। तो डी तो आप, आपका वैसा ही नहीं होगा, आपके पास रोगी आता है तो आप उसको अवॉइड नहीं कर सकते हैं, चाहे वो किसी भी संक्रमित रोग से है। कोरोना काल में भी आपने देखे थे कि फ्रंट बैरियर के तौर पर आप सब ही थे, चाहे कितना भी फैल रहे थे कोरोना, तो आप लोग इस तरीके से इग्नोर तो कर ही नहीं सकते। तो क्या हो जाएगा, मतलब जब रोगी का आप देखभाल करते हैं तो उस समय आपको आ, मास्क लगाइए या ना लगाइए, आपको दस्ताने का उपयोग ज़रूर करना चाहिए। ठीक है, ये आप लोग समझते हैं। आ, तो इसके लिए आपका इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका ए हो जाएगा। हालाँकि मलेरिया रोग किसके द्वारा होता है? मलेरिया रोग कैसे फैलता है? वायरस से, प्रोटोजोआ से, हुकवर्म से या सभी से, या इनमें जो ऑप्शन दिया गया है उनमें से सभी से। यह किस कैसे फैलता है? तो ये हुकवर्म से फैलता है। किससे? मलेरिया रोग हुकवर्म द्वारा फैलता है। किसके द्वारा फैलता है? तो हुकवर्म के द्वारा फैलता है। तो इसका करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ये सही हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या कह रहा है? कह रहा है कि निम्न में से प्लेग प्लेग रोग की सबसे घातक अवस्था है। प्लेग रोग की इनमें से कौन सा सबसे घातक अवस्था है, ये आपसे पूछे जा रहे हैं। तो कौन सा सबसे घातक अवस्था है? तो सेप्टिसेमिक प्लेग। क्या होता है? सेप्टिसेमिक प्लेग सबसे घातक अवस्था है प्लेग रोग का। ठीक है, इसका करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा है कि निम्न में से टेट जो इसमें लिखा है टेटेनस, मतलब टेटनस जिसे हम लोग कहते हैं, में कौन सी अवस्था देख देखने को मिलती है? लो लोजो या ऑपिस्थोन ऑपिस्थोनस पोजीशन या रेसिस सैडोनियस। तो इस तरीके से मतलब, और चौथा ऑप्शन आपका दिया गया है कि ऑल ऑफ these, मतलब कि इनमें से सभी। तो इसका आपका आ, क्या हो जाएगा, मतलब कि ये लो जॉ मतलब इसमें मतलब कि अंधे की मतलब कि अवस्था इसमें टेटनस में क्या होते हैं देखने को मिलती है। अगला है कि निम्न में से वाहक जनित रोग है, मतलब वाहक जनित एक में से दूसरी में कौन सा रोग है जो फैलता है। जैसे इसमें दिया गया है कि सॉरी वाहक मतलब एक में से दूसरे में नहीं, मतलब कि आ, आ, मतलब उसका फैलाव होता है। क्या होता है? फैलाव होता है। कौन सा ऐसा रोग है जिसका मतलब कि फैलाव होता है, मतलब वाहक जनित का है। तो वाहक जनित रोग क्या होता है? पीलिया तो होता है ना, हैजा भी नहीं होता है। मतलब हैजा क्या है? वायरस रोग है, मतलब फैलता है एक में से दूसरे में। लेकिन वाहक जनित रोग क्या है? टेटनस होता है। क्या होता है? टेटनस क्या होता है? वाहक जनित रोग होती है। अगला है कि परिवार नियोजन कार्यक्रम का उद्देश्य नहीं है। क्वेश्चन आप ठीक से पढ़िएगा। कह रहा है कि परिवार नियोजन कार्यक्रम का उद्देश्य क्या नहीं है? प्रजनन स्वास्थ्य को बढ़ावा देना, ये तो इसका उद्देश्य है ही नहीं, उसको प्रजनन दर को कम करना है। बच्चे के मध्य तीन साल का अंतराल होना, ये भी इसका एक उद्देश्य है कि मतलब कि जब दो बच्चे मतलब एक के बाद दूसरा बच्चा आना है तो उसके बीच का जो अंतराल होनी चाहिए वो मिनिमम तीन वर्ष की होनी चाहिए। उसके बाद गर्भ निरोधक साधनों का उपयोग का उपयोग को बढ़ावा देना, ये भी सही है उसके रिगार्डिंग, या इनमें से कोई नहीं, ये तो बिल्कुल गलत है। इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ठीक है, कह रहा है कि कौन परिवार नियोजन कार्यक्रम का उद्देश्य नहीं है। परिवार नियोजन को पहले क्या कहा जाता था, इसके रिगार्डिंग हमने एक क्वेश्चन देखे थे, कब इसका चेंज हुआ था वो भी हमने आपको बताए थे, ईस्वी किस ईस्वी में इसका नाम का परिवर्तन किया गया, सारा कुछ हमने आपको बता रखे हैं। दोबारा एक ही चीज़ को नहीं बताएंगे, वो वीडियो आप देख लीजिए, उसमें हमने आपको बता रखे हैं। जो क्लास रेगुलर कर रहा है उसे पता है। तो इसका करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से आज का आप लोगों का क्लास हम लोग ज़्यादा लंबा नहीं रखेंगे, कल से आप लोगों के ज़्यादा और भी लंबा क्लासेज होंगे। फिलहाल आज के लिए इतना रहने देते हैं, आज के लिए इतना काफ़ी है। और आप लोग रिवाइज करते रहिए, नोट्स ले लीजिए, क्लास ज्वाइन कर लीजिए, डेली आपको क्लास मिलता रहेगा। आपको कोई भी ऐसा कुछ मतलब कि ऐप या कहीं ढूंढने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you.